हाई अबरीबन आईए आज के इस वीडियो में हम बिहार इस्टेट लिवल जी के कोश्चन्स आज के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं जो कि आपके बिहार इस्टेट लिवल के अलाबा सभी कमपेटिटिव एकजाम्स के लिए बेनिफिशियल होने वाला है ठीक है ये मेर पार्ट 11 है इसे तिरह मैंने जितने भी पार्ट कवर किए उन सभी का लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में एक प्ले लिस्ट के रूप में प्रोवाइड कर दिया जाएगा ओके तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं ओके चलिए कोस्टन नमर्फ कुश्टन को चलते हैं कोस्टन नमर्फ वरस्ट सुंग बन्स का साइग यूए कौन तो इस में इस फूर डिये हों तो इनुनका करेक्ट अंसर हो जाएगा पूप्सन नमबर का जो परधान मंत्री था बोगधा चानक के चानक के यो जो था यह चैंद्र–कुप्त mend – यहा निक uh कुस्टन नुंबर depths है मोडी संस्थापक कौन था ओके तो मौडी संस्थापक था बोट है चैंद्र चंद्र गुप्त मौड़ी दो थे ये मौड़ी समराज के संस्था पकते ओके नेक्स्ट कोश्चन है तिरतिय बहुत संगीती का आयोजन कहां हुआ था तो तिरतिय बहुत संगीती का जो आयोजन हुआ था ये हुआ था पार्टली पुत्र में कहां हुआ था ठीक है ये 673 इस्वी में क्या था ठीक है चीनी यात्री इत्सिंग इत्सिंग जो कि बिहार का यात्रा यानि भर्मन क्या था कब क्या था 663 इस्वी में क्या था ठीक है नेक्स्ट है मगद के परवर्ती गुप्त वंस का संस्थापक कौन था ओके मगद के परवर्ती गुप्त वंस का संस्थापक का नाम था क्रिश्णी गुप्त ओके क्रिश्णी गुप्त जो थे ये मगद के परवर्ती गुप्त वंस के संस्थापक थे ठीक है नेक्स्ट है अर कोश्चन नंबर एट है नंद बंस का संस्थापक कौन था उके तो नंद बंस की जो संस्थापक थे उनका नाम था महापद नंद जो थे यह नंद बंस की क्या थे संस्थापक थे उके नेक्स्ट है बिहार का पहला हरीजन मुख्यमंतरी कौन था उके तो बिहार का पहला जन था और यह बिहार का मुख्यमंत्री याने चिप मिनिस्टर भी बना था ठीक है नेक्स्ट कोशन है बिहार में किस अस्थान पर महाबीर स्वामी का जन्म हुआ था तो बिहार के बैसाली अस्थान पर जो है महाबीर स्वामी का जो है जन्म हुआ था यहीं पर इनका बर्त ह नेक्स्ट कुछ ने बिहार में जय परकास की यह भीष विद्याले इस्थी ते थी सिर् नेक्स्ट ओए जरा संग के पिता का क्या नाम थािया तो जरासंद के पिता का नाम था बिरिधरत बिरिधरत जो था ये जरासंद के पिता का नाम था फ़दर्स के नाम थे ठीक है नेक्स्ट है महाजनपद में पावापूरी किसकी राजधानी थी महाजनपद में पावापूरी जो थी एक अस्थान था एक जगा का नाम है ओके प 質 Council क्यों चलते हैं nextुक थे कण्व ऑंस का संस्थापक कौन था तो कण्विवंस का संस्थापक था बासुद्यव एक दुख कए संस्थापक थे ठीक है नेक्स्थ हर्यक वंस का अंतिम शर्ष सक्ट कोन था तो हर्य यहर्यक बंस का जो अंतिम लाष्ट शासक था उन्का नाम था नाग दसक जो था यह हर्यक बंस का लाष्ट शासक थे ठीक है n subst gained austra प्राप करने वाला बिहर का पहला व्यक्ति कौन पार्टली पुत्र नगर की जो अस्थापना होई थी ये चार सो पच्पन इस्सा पुर्व में ही हो गई थी ठीक है पार्टली पुत्र नगर की अस्थापना कब होई तो ये चार सो पच्पन इस्सा पुर्व में होई थी ठीक है नेक्स्ट है बिहार दिवस कब मनाई जाती ह तो बिहार दिबस जो मनाई जाती है ये बेएस मार्च को मनाई जाती है ठीक है बिहार का राजकिये पूस्प यानि कि फलावर क्या है फूल क्या है ये अपको बताना है ठीक है तो बिहार का जो राजकिये फूल है वो है गेंदा क्या है जी गेंदा है ठीक है नेक्स्ट है बिहार का राजकिये पक्षी यानि की बर्ड कोन क्या नाम है तो गौरया गौरया जो है ये बिहार इस्टिट का बिहार बिहार राजकिये पक्षी है राजकिये पक्षी यानि की बिहार में सरबाधिक साक्षर्टा वाला जीला क्या नाम है तो बिहार में सरबाधिक साक्षर्टा वाला जीला जो है बो है रोहतास रोहतास जीला जो है बिहार का सबसे ज्यादा सक्षर्टा यहां पर आपको मिलेगा यानि एजुकेशन ज्यादा यहां पर विलेबल है ठीक नेक्स्ट कोशन की और चलते हैं नेक्स्ट है बिहार का मुगल समराज के प्रांत के रूप में गठन हुआ था कब हुआ था तो इनका गठन हुआ था पंद्रह सो असी में कब हुआ था जी तो पंद्रह सो असी में हुआ था ठीक है उके बिहार का मुगल समराज के प्रांत के कुल सनस्थापक कौन थे तो बिहार सो्स बार्ट के संस्थापक और थे बो थे जैफ परकास नारायन ठीक है बिहार सोसिलिस्ट पार्टी के संस्था पक कौन थे जैपरकास नारायन थे ठीक है नेक्स्ट है पटना को प्रांती राजधानी किस ने बनाया था तो पटना को प्रांती राजधानी बनाने बला सासक का नम था सेर्शा कौन था जी सेर्शा जी से सेर्शा सूरी के नम हो चुका है तो ओदियन का यहां पे पूरह क Bürनाम था है तो यहां पे उधिया को ठीक है और कि यहाँ पर यहां तइक्टरा यहां पर कपैंब हो चुका है टाफे टो पाटली पुत्र के संस्था अपक जो त्य foreign थे रखे गां नय संसर हो जागा ठीक है जगत नारायन लाल की ला को किस जेल में भेजा गया जगत नारायन्द का क्या नाम ठाजी तो अन्तिम मौरीस नमराठ का क्या next question and last है समराट असो के पिता का क्या नाम था वो कौन थे तो उनका नाम था बिंदू सार समराट असो के पिता का नाम क्या था जी तो बिंदू सार था ठीक है तो आज की इस वीडियो में मैंने बिहार एस्टेट लेबल जी के questions मैंने cover की है 30 questions तो इसी तरह part by part हम लोग वीडियो बना करके हम मिलते रहेंगे ठीक है तो आज के इतना ही वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं next वीडियो में आज के इतना ही so thank you